Chilli chickendryfry बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ बोनलेस चिकन लिया। इसमें मैंने ऐड किया स्वाद अनुसार नमक, black pepper powder, garlic and ginger powder. यहाँ आप गार्लिक एंड जिंजर का आप पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने ऐड किया वन टेबलस्पून करके सोया सॉस एंड विनेगर। सबको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक घंटा के लिए आप रख दीजिए ढक्कन लगा के। इससे आपका क्या होगा, आ, मीट के अंदर आपका पूरा नमक और जो सॉसेस का स्वाद है उसके अंदर चला जाएगा। एक घंटा मैरिनेट करके रखने के बाद यहाँ मैं एक अंडा ऐड करूँगी and cornflour powder one tablespoon and maida one tablespoon add करके इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ठीक इस तरह से ही आपको मिक्स करना है। अब चिकन को फ्राई करने के लिए मैं ऑयल को हीट कर लूँगी। फ्लेम को आप मीडियम हीट में रख के ही पूरा चिकन को आपको फ्राई करना है, तभी आपका जो चिकन है वो क्रिस्पी बनेगा। ऐसे ही मैं एक एक पीस चिकन यहाँ पे डाल के मैं अच्छे से इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। चिकन को आपको टाइम लेके फ्राई करना है। जल्दबाजी में फ्राई करने से चिकन ऊपर से ब्राउन कलर हो जाएगा, लेकिन अंदर से चिकन कुक नहीं होगा। बस एक बार चिकन कुक हो जाए उसके बाद chillichicken तो दो मिनट में ही बन जाता है। बस अब आ, मेरा फ्राइड चिकन रेडी। इसको अब अलग से आ, साइड में रख दीजिए। अब मैं थोड़ा रेस्टोरेंट जैसा फ्लेवर लाने के लिए एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के इसमें मैं कैप्सिकम और जो प्याज है इसको मैं अच्छे से हाई हीट में थोड़ा टाइम के लिए आ, कुक कर लूँगी। इससे क्या होता है आपका आ, जो कैप्सिकम और प्याज का जो फ्लेवर है वो एक थोड़ा सा स्मोकी टाइप का आ जाता है। इससे chillichicken में थोड़ा बाहर जैसा आ, स्वाद आ जाता है। अब मैं रेसिपी के लिए इसमें ऑयल हीट कर लूँगी। उसके बाद चॉप जिंजर और गार्लिक दे के इसका कच्चापन ख़त्म होने तक इसको अच्छे से भून लूँगी। इसको ज़्यादा टाइम तक आपको भूनना नहीं है। अब मैं ऐड करूँगी यहाँ पे चॉप किया हुआ ग्रीन चिली। इसको भी आपको भूनना नहीं है, बस ऑयल और प्याज के साथ ग्रीन चिली को मिक्स करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे फ्राइड चिकन को डाल दूँगी। मिक्स कर लेंगे अच्छे से सबको।
इस टाइम में आपको मीडियम हीट में ही फ्लेम को रखना है। अब मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक यूज़ करूँगी और ब्लैक पेपर पाउडर मैंने यहाँ पे वन टेबलस्पून यूज़ किया, क्योंकि chillichicken में आपको ब्लैक पेपर पाउडर का जो फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब यहाँ मैंने तीन सॉसेस को मिक्स करके पहले ही रख दिया था। यहाँ पे मैंने डाल दिया था विनेगर वन टीस्पून करीबन, soya sauce and tomato sauce one tablespoon करके यहाँ पे मैंने ऐड किया। और इसमें आपको मीडियम हीट में ही आ, कुक करना है ट्वेंटी थर्टी सेकेंड तक, क्योंकि आ, आप ज़्यादा हाई फ्लेम में इसको पकाएंगे तो फिर ये सॉसेस जलने का चांसेस रहता है। इसके बाद जो मैंने कैप्सिकम और प्याज फ्राई करके थोड़ा सा रख दिया था, इसको मैं यहाँ पे डाल दूँगी और ऊपर से मैं स्प्रिंग ऑनियन को भी डाल दूँगी। इस टाइम में आपको फ्लेम को हाई हीट में रखना है और एक मिनट तक इसको अच्छे से कुक कर लेना है। जो सॉसेस मैंने यहाँ पे डाला था उसका पूरा फ्लेवर प्याज कैप्सिकम सब में अच्छे से मिक्स हो जाने तक आपको अच्छे से इसको कुक करना है। अब मैं वन टीस्पून कॉर्नफ्लोर पाउडर को पानी में ऐड करके इसमें डाल दूँगी। उसके बाद हाई फ्लेम में वन मिनट तक फिर से मैं इसको कुक करूँगी। बस ये कुक करने के बाद हम लोगों का chillichicken रेडी। आप इसको स्टार्टर के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हो या तो फिर डिनर में भी ले सकते हो, लंच में भी ले सकते हो। स्पाइसी टेस्टी एकदम माउथ वाटरिंग वाला chillichickenryfry। अगर आप लोगों को ग्रेवी पसंद है, इसमें थोड़ा सा और ज़्यादा आप कॉर्नफ्लोर का पाउडर पानी में ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करिए, ये ग्रेवी बन जाएगा। इसके ऊपर मैं लास्ट में सॉफ्ट आपका प्याज का पत्ता और वाइट तिल ऊपर से डाल दूँगी, इससे देखने में भी अच्छा लगता है। बस आप सर्व करिए इसको वेज फ्राइड राइस के साथ या तो या तो फिर चिकन फ्राइड राइस के साथ। घर पे बना के देखिए ये रेसिपी और टेस्ट करके बताइए कैसा बना। बहुत ही स्पाइसी यम्मी, क्या बताएं और बस एंजॉय करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही आगे वीडियो देखने के लिए। फ्राइड राइस का भी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जल्दी ही। आ, इसमें मैंने एक फ्राइड राइस सर्व किया था chillichicken के साथ। और इसमें अगर मैं दोनों रेसिपी ऐड करती तो फिर वीडियो बहुत ही लंबा जाता, तो मैंने सोचा कि पहले chillichicken का डाल देती हूँ, उसके बाद मैं वेज फ्राइड राइस में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। हाँ, इसका मैंने शॉर्ट वीडियो में भी बनाया, लेकिन शॉर्ट वीडियो में आप पूरा रेसिपी आप शेयर नहीं कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे वन मिनट का वीडियो बनता है और वन मिनट में आपका पूरा रेसिपी नहीं आता है।